अब लालू जी यदि स्वस्थ स्वस्थ हो गए हैं तो लालू जी अब जेल जाने का तैयारी करें। इनको पता है कि हम भ्रष्टाचार में लिप्त व्यक्ति हैं। आपने देखा कि अभी भी एक चार्जशीट इनके इन लोगों के ऊपर फिर से आया है, जिसमें आदरणीय नीतीश कुमार जी और ललन बाबू के द्वारा, जनता दल यू के द्वारा सारा साक्ष्य प्रमाण दिया गया था सीबीआई को। फिर से जो है सो चार्जशीट दाखिल हुआ है, तो उसमें भी सजायाफ्ता फिर ये लोग होंगे होंगे तो फिर इनको जेल जाना पड़ेगा। तो ये लोग बेचैन हैं। नीतीश कुमार जी कहते थे कि यदि आपके ऊपर आरोप लग गया है तो जब तक आप निर्दोष साबित नहीं होते हैं तब तक आप उससे इस्तीफा दे दीजिए। आज क्या हुआ जब तेजस्वी जी के ऊपर ये चार्जशीट दाखिल हो गया?
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। देखिए, बिहार की राजनीति काफ़ी गर्म हो चुकी है। विपक्षी एकता की बैठक हुई और उसके बाद धम दम भरा जा रहा है कि हम तो मोदी सरकार को भारत से हटा देंगे। कल lalu prasad yadav बयान दे रहे हैं, कल स्थापना दिवस था, कल भी वो बोले, फिर एयरपोर्ट पे दिल्ली जा रहे थे, उस वक्त भी वो बोल रहे हैं कि भाई अब मोदी जी को वो का सफाया कर देंगे यहाँ से, भारत से। चलिए हम बात करते हैं BJP के ही पूर्व मंत्री alok ranjan जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बिहार के मंत्री रह चुके हैं। आलोक जी, जिस तरह से बयान आ रहा है, लालू जी कह रहे हैं कि भाई हम स्वस्थ हो चुके हैं, अब एकदम चंगा हो गए हैं वो, अब तो पूरा BJP का वो सफाया कर देंगे।
<laughs> देखिए, अब लालू जी यदि स्वस्थ स्वस्थ हो गए हैं तो लालू जी अब जेल जाने का तैयारी करें।
अच्छा।
अभी तो लालू जी जो है सो बेल पर हैं, उनको तो स्वास्थ्य कारण से ही बेल मिला था, सजायाफ्ता है चारा घोटाला में, तो अब जब स्वस्थ हो गए तो अपना सजा काटने के लिए उनको जेल जाना चाहिए और उनको जो है सो जाना चाहिए।
हाँ। मतलब बोलना भी उनका गुनाह हो जाएगा।
जब आप चारा घोटाला में सजायाफ्ता है तो आपको जेल जा कर के अपना सजा काटना चाहिए। आपने जो कुकर्म किया उसका सजा तो आपको मिलना है।
हम्म,
और जिस प्रकार से लालू जी अभी बोल रहे हैं, ये वो नहीं बोल रहे हैं, उनका अहंकार, उनका बौखलाहट बोल रहा है। उनको लग रहा है कि नरेंद्र मोदी जी ने जैसे ये लोग विपक्षी एकता बना करके भ्रष्टाचार करने का गारंटी दिया है, उस गैर उसी तरह से प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने भ्रष्टाचार को समाप्त करने का गारंटी इस देश के जनता को दिया है और भ्रष्टाचारी को जेल भेजने का गारंटी दिया है। तो ये लोग बखलाए हुए हैं, इनको पता है कि हम भ्रष्टाचार में लिप्त व्यक्ति हैं। आपने देखा कि अभी भी एक चार्जशीट इनके इन लोगों के ऊपर फिर से आया है, जिसमें आदरणीय नीतीश कुमार जी और ललन बाबू के द्वारा, जनता दल यू के द्वारा सारा साक्ष्य प्रमाण दिया गया था सीबीआई को कि ये ये घोटाला ही किए हैं, और सीबीआई को वो सारा घोटाला सच साबित नजर आया और सारा प्रमाण मिला, इसीलिए उसके ऊपर से फिर से जो है सो चार्जशीट दाखिल हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो उसमें भी सजा याफ्ता फिर ये लोग होंगे होंगे तो फिर इनको जेल जाना पड़ेगा, तो ये लोग बेचैन हैं।
हम्म,
इसीलिए इस प्रकार का अनर्गल क्या करेंगे, अपने कार्यकर्ता को जोश में लाने के लिए इस प्रकार का बयान देने का काम कर रहे हैं।
अच्छा।
इसीलिए नरेंद्र मोदी जी को जो है सो देश से सफाया करना इनके बस में नहीं है। हाँ, नीतीश कुमार जी को ये जरूर इस राज्य से सफाया कर देंगे। जिस प्रकार से अपने चक्रव्यूह में फंसा करके नीतीश कुमार जी को प्रधानमंत्री का सपना दिखा करके इन्होंने जो जो दिखाया है, ये नीतीश कुमार जी को ये जरूर समाप्त कर देंगे।
हम्म, अच्छा।
इसीलिए नरेंद्र मोदी जी देश के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता हैं, देश के जनता के, आम जन के, गरीब के, सबके दिल में बसने वाले नेता हैं।
सर, आप बोल रहे हैं कि चक्रव्यूह में फंसाने का काम करें, वो कैसे? भाई प्रधानमंत्री बनेंगे तो और अच्छी बात।
नहीं देखिए, जो सपना इनको मुंगेरी लाल का हसीन सपना दिखाने का काम किया कि आप प्रधानमंत्री बन जाइएगा, तो ये सपना के चक्कर में आकर के नीतीश कुमार जी Lalu Yadav जी जैसे भ्रष्टाचारी के साथ मिल गए।
हम्म,
जो नीतीश कुमार जी कल कहते थे कि आपके ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया है, आप जवाब दीजिए, सफाई दीजिए, आज यदि चार्जशीट होने के बाद भी कहते हैं कि वो निर्दोष है या उनके लोग कहते हैं निर्दोष है, तो ये क्या है?
हम्म, हम्म,
ये नीतीश कुमार जी जे के ऊपर जो एक प्रधानमंत्री का जो सपना चल रहा है, आप देखबे कि ये ना हाल में देखे होइएगा कि अब रात में वो प्रधानमंत्री बने या सुबह में जो है सो अपना प्रधान सचिव घोषित कर दिए जा कर के। तो जो उनके मन में ये सपना घूम रहा है, उस चक्कर में वो नीतीश कुमार जी Lalu Yadav जैसे भ्रष्टाचारी के चंगुल में आके फंस गए। इसीलिए उनको Lalu Yadav जी जो आज पंद्रह वर्ष के जंगल राज से नीतीश कुमार जी उनको हटाए थे, उनको याद है, और इसीलिए नीतीश कुमार जी को भी वो समाप्त करेंगे।
हम्म।
ये आप आने वाले समय में आप देख लीजिएगा।
आपने एक बात कही है कि अब भ्रष्टाचारियों लोग, लोग के साथ वो मिल गए हैं तो अब उन्हें वो सभी अच्छे लगने लगे हैं, मतलब चार्जशीट जो दाखिल हुआ है उस पर वो कह रहे हैं कि भाई गलत है, ये BJP का कराया हुआ है। लेकिन जीतन राम मांझी जो कि पहले वो मंत्री जब थे तो वो कह रहे थे कि जब हम मंत्री थे तो हमें बोला गया कि दागी ये मंत्री है, तो उस समय हमसे इस्तीफा मांगे थे नीतीश कुमार जी, आज वो ये क्यों नहीं कर रहे हैं?
नहीं, कई ऐसे मंत्री आपने देखा होगा, अभी हाल में उनका एक मंत्री पर ये था तो उसको इस्तीफा देना पड़ा, अभी जो नया उनका गठन हुआ था।
हम्म,
तो जीतन राम मांझी हैं, कई ऐसे उदाहरण हैं जिसमें नीतीश कुमार जी कहते थे कि यदि आपके ऊपर आरोप लग गया है तो जब तक आप निर्दोष साबित नहीं होते हैं तब तक आप उससे इस्तीफा दे दीजिए।
हम्म।
एक जो लेकिन आज क्या हुआ, जब तेजस्वी जी के ऊपर ये चार्जशीट दाखिल हो गया तो कहते हैं कि नहीं ये तो भाजपा कराया है। तो नीतीश कुमार जी का सोच में परिवर्तन हो गया। यह परिवर्तन इसलिए हो गया कि उनके मन में उनको प्रधानमंत्री का सपना हो गया, उनको लग रहा है कि हम प्रधानमंत्री बन जाएंगे। तो ये नीतीश कुमार, इसलिए हमने कहा कि नीतीश कुमार जी जैसे लोगों को के मन में इस प्रकार से सपना हो जाना और उसके कारण से नीतीश कुमार जी जो कहते थे कि जीरो टॉलरेंस है उसको समाप्त कर देना भ्रष्टाचार पर, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि नीतीश कुमार जी उनके चक्रव्यूह में फंस चुके हैं।
सर, सपना अच्छे अच्छे को बर्बाद कर देता है। देखते थे ना पहले कि किस तरह से लोगों को कोई हीरो हीरोइन बनने के लिए मुंबई जाता था, फिर पूरा बर्बाद होकर आ जाता था सपना।
नहीं, इसीलिए हमने कहा कि ये सपना है। और देखिए, देश में अभी प्रधानमंत्री का कोई वैकेंसी नहीं है। आदरणीय आदरणीय नरेंद्र मोदी जी देश के सबके प्रिय, आम जन के प्रिय हैं। चौदह में जो बहुमत मिला, उन्नीस में उससे ज़्यादा बहुमत मिला और चौबीस में उससे ज़्यादा बहुमत मिलेगा। ये हम लोगों को जो दिखाई पड़ रहा है आम जनता के बीच, आम जनता को लग रहा है कि देश का प्रधानमंत्री के रूप में जो नरेंद्र मोदी जी जो किए हैं इस देश के विकास को लेकर के, इस देश के सम्मान को लेकर के, दुनिया में इस देश के मान सम्मान को बढ़ाने में जो उनकी भूमिका हुई है, इससे देश की जनता इस बार 2024 में इससे ज़्यादा बहुमत से फिर उनको जिता करके भेजेगी।
सर सर लेकिन Lalu यादव जी तो कह रहे हैं कि भाई डर गई है BJP, नरेंद्र मोदी डर गए हैं, अमित शाह डर गए हैं, सभी लोग डर गए हैं, बौखला गए हैं।
नहीं, देखिए, वो वो जो नरेंद्र मोदी जी ने जो कहा है कि हम भ्रष्टाचारी को एक एक को चुन के फिर जेल भेजेंगे, इसीलिए उसी डर से, उसी बौखलाहट से वो इस प्रकार का बात वो बोल रहे हैं।
अच्छा। हाँ।
इसीलिए वो बौखलाहट है और वो बार बार वो अपना विपक्षी एकता, विपक्षी एकता की बात करते हैं। आप देख लीजिएगा, ये विपक्षी एकता चाय नाश्ता पार्टी है।
हम्म।
ये चाय नाश्ता पार्टी करते हैं, ये लोग अच्छा अच्छा भोजन करते हैं सब पार्टी मिल कर के, और उसमें अपना अपना जो है सब लोग अपना ख्याली सपना जो है पुलाव वहाँ पकाते हैं। कोई किसी को होता है कि हम प्रधानमंत्री बनेंगे, किसी को होता है हम प्रधानमंत्री बनेंगे, और नहीं कुछ होता है तो अंत में राहुल जी का शादी का बात करना शुरू करते हैं कि आप शादी कर लीजिए, हम लोग बाराती जाएंगे। लेकिन ये सब जो है सो कुछ नहीं है। आप देखिएगा 2024 से पहले ये लोग बैठ करके इसी तरह अपना समय को बर्बाद करेंगे और 24 में पूर्ण बहुमत के साथ, पिछले बहुमत से ज़्यादा बहुमत के साथ नरेंद्र मोदी जी पुनः देश का प्रधानमंत्री बनेंगे।
ठीक है, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए, BJP कह रही है कि भाई हम भ्रष्टाचारियों को एक एक करके चुन चुन कर उन्हें जेल में डालेंगे, और इधर lalu prasad yadav कह रहे हैं कि हमारे आने से मोदी सरकार डर गई है। कौन किससे डरा है ये तो आने वाला समय ही बताएगा। तब तक के लिए बने रहे Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।